तो कहानी की शुरुआत कुछ इस परकार है कि हमने सूपरमैन की कहानी में देखा था कि जब क्रिप्टॉन प्लैनेट खत्म होने वाला था तो उसके मॉम डैड सूपरमैन की जान बचाने के लिए उसे पिर्थवी पे भेज देते हैं पर वहीं हमें दिखाया जाता है कि उसक की जर्नी बहुत लंबी होने वाली है पर इसमें उसे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी क्योंकि वो मैक्सिमम टाइम सोती रहेगी केरा अपनी मॉम से प्रॉमिस करती है कि वो हर हालत में अपने कजन की इफाज़त करेगी और इसके बाद वो अपने स्पेस सिप में बैटकर व वो 24 साल तक सोती रही फिर किसी तरह उसका सी पर्थ पे लैंड होता है पर जब वो वहाँ पहुँचती है तो उसकी उम्र अभी भी 13 साली होती है पर उसका कजन अब एक बेबी से बड़ा होकर दुनिया के लिए सूपरमैन बन चुका था और उसे अब किसी की हिफाज़त क ज़रत नहीं थी सूपरमैन कैरा को लेकर उन्हीं के पास गया जिनोंने उसे पाल कर बढ़ा किया था क्यूंकि वो चाहता था कि उसका भी बच्पन उसी की तरह भी थे और एक दिन वो उसी की तरह अपने पावर को रियलाइज कर सके कैरा को उस फैमली में एक बेहन भी मिल जिसका नाम एलेक्स था अब इसके बाद हम कुछ सालों के बाद का सीन देखते हैं कैरा के पास वो सारी सूपर पावर्स होने के बावजूद वो एक मीडिया कमपनी में काम करती थी ताकि वो एक नॉर्मल इंसानों की जिन्दगी जी सके क्यूंकि दुनिया को अब एक और सूपर हीरो की ज़रत नहीं थी वहीं हम उसके एक फ्रेंड चारली को देखते हैं जो कहीं न कहीं कैरा को पसंद करता था पर कैरा उसे सिर्फ अपना एक दोस्त मानती आई थी कैरा के आफिस में उसकी बॉस ग्रैंट उसे कुछ इंपलॉईस को अपनी कमपनी से निकानने क को कहती है किमकि वो उतने लोगों को अफॉर्ड नहीं कर पा रहे थे ग्रैंट के इस डिसीजन से कहरा खुश नहीं थी वो उससे कहती है कि अगर उन्हें अचानक से ऐसे ही निकाल दिया गया तो उनकी फैमिली का क्या होगा इस पर ग्रैंट उसे बताती है कि मेट्रोपॉ इस सहर में एक सूपर हीरो है जो हमेशा से हिरोई का स्टंट करके लोगों को बचाता रहता है जिसे वो लोग सूपरमैन बुलाते हैं और उसी की वज़े से उनकी रैवेलरी कमपनी जैसे की डेली प्लैनेट वो हमेशा से ही सूपरमैन को अपने कवर पेज भी रखते हैं और अगर उन्हें अपनी कमपनी को बचाना है तो उन्हें भी कोई उसी की तरह नया सूपरहिरो ढूनना होगा। इसके बाद कैरा जिमी ओलसन नाम के एक आदमी से मिलती है जो पहले डेली प्लैनेट में काम करता था पर अब से उसने उसकी कमपनी में जॉइन कर लिया था। कैरा जिमी को जानती थी क्यूंकि वो सूपरमेन का अच्छा दोस्त था और एक बहतरीन फोटोग्राफर भी जिमी उसे अपनी दोरा खीची गई सूपरमेन की एक तस्वीर गिफ्ट के तोर पे देता है जिसे पाकर कैरा बहुत खुस होती है अगले सीन में हम कैरा की बहन को देखते हैं जो किसी काम से बाहर जाने वाली होती है पर कह रहा है उससे अपने लिए एक ड्रेस चूज करने को कहती है क्यूंकि आज वो किसी के साथ डेट पे जाने वाली थी एलेक्स जल्दी से उसके लिए एक अच्छी से ड्रेस सेलेक्ट करके निकल जाती है और उसकी बैन एलेक्स भी उसी फ्लाइट से जाने वाली थी, वो तुरंट भाग कर वहां से बहार आती है और अपनी सूपर विजन से उस प्लेन के अंदर एलेक्स को देखती है, वो उस प्लेन को बचाने के लिए उड़कर उसके पास पहुंचती है और वो पूरे प्लेन को आपको दुनिया के सामने ला दिया है जिसकी वज़े से उसे आगे जाकर बहुत परिशानी होने वाली है वो उसे आज के बाद ऐसा करने से मना करती है क्यूंकि ये उसके लिए सेफ नहीं था अगले दिन कहरा के आफिस में सारे लोग इसी बात पे चर्चा कर रहे थे कि उस बजाने वाली वो मिश्टरीगल कौन है उसकी बोस ग्रैंट उस मिश्टरीगल को सबसे पहले अपनी कंपनी के थुरूसब के सामने लाना चाहती थी इसी लिए वो सबको उसके बारे में जितनी जानकारी हो सके लाने को कहती है और किसी तरह वो उन लोगों से उसकी एक क्ल प्लेन को बचाया, वो कोई और नहीं बलकि वो खुद है, चारली को उसकी बातों पे विश्वास नहीं हो रहा था, पर जब उसने उसकी सामने उड़कर दिखाया, तो चारली की आँखे खुली की खुली रह जाती है, इसके बाद हम उस सहर में वाटेक्स नाम के एक एलियन क दीखते हैं, जो अपने बास से बात कर रहा होता है, कि कैसे उसका कल एक प्लेन को क्रैस कराने का प्लेन एक लड़की ने फेल कर दिया, उसके बास को पता चल जाता है कि वो लड़की ऐलूरा की डाउटर कह रहा है, वो उसे किसी भी तरह कहरा को खत्म करने का ओर्डर देत और फिर बहुत से लोग आकर उसे वहां से ले जाते हैं, कहरा कि जब आंक खुलती है तो वो अपने आपको किसी चीज से बनी हुई पाती है, वहां उसे हैंक हैंसाओ नाम का एक आदमी मिलता है, जो उसे बताता है कि ये सारे मेटेरियल क्रिप्टोनाइट से बने हैं, जिसे वो तोड़ नहीं सकती, तभी वो वहां पे अपनी बहन एलेक्स को देखती है, जो आकर उसके हाथों को खोलती है, इसके बाद हैंक उसे बताता है कि वो डी यो के कबजे में है, यानि कि डिपार्टमेंट ओफ एक्स्टर नॉर्मल उपरेशन, जो पिर्थवी को बाहर की दुनिया और एलियन के खत्रे से बचाने का काम करती है, वो लोग कहरा पे तबसे नजर बनाये हुए हैं, जबसे वो यहां पे लैंड हुई थी, क्यूंकि उसके सिप के पीछे फोर्ट रॉज भी यहां आ गया था, फोर्ट रॉज क्रिप्टॉन का मैक्सिमम सेक्यूरिट वाला प्रिजन था, जिसमें बहुत से खतरनाक एलियन्स कैट थे, पर जब क्रिप्टॉन डिस्टॉय हुआ तो फोर्ट रॉज भी कहरा के सिप के पीछे फैंटॉम जोन में चला गया, और वो भी उसके सिप के पीछे ही धर्ती पे आ गया, और जिसकी वज़ए से उसमें क सारे एलियन्स फ्री हो गए, बहुत सालों तक वो सब छुपे रहे, पर अब वो धर्ती के लिए खतरा बनते जा रहे हैं, और वो सारे एलियन्स मिलकर कुछ बड़ा प्लान करने का सोच रहे हैं, कैरा उनसे कहती है कि वो उन्हें पकड़ने में उनकी मदद कर शक्ती है, प तब ही वहाँ पे जिमी आता है, जिसने सूपर गर्ल की एक किलियर फोटो ली थी, जिसे देखकर उसकी बास बहुत खुस होती है, कैरा जब जिमी से इस बारे में बात कर रही होती है, कि तब ही उसे अचानक से किसी की आवाज सुनाई देने लगती है, वो उसे अलूरा की बेटी कहके बुला रहा होता है, और उससे कहता है कि अगर सहर के लोगों की वो जान बचाना चाती है, तो वो तुरंट सहर के पावर प्लांट के पास आके उससे मिले, कैरा बिना कुछ सोचे उससे मिलने के लिए निकल पड़ती है, वहाँ पे पहुँचकर वो उसे आवा फाइट होने लगती है, वोटेक्स कहरा पे बहुत भारी पढ़ रहा था, क्योंकि कहरा ने अभी तक अपनी पावर को सही से इस्तमाल करना सीखा नहीं था, वो उस पे एक कुलारी से वार करता है, जिससे कहरा घायल हो जाती है, वो उसे मारने ही वाला होता है कि तब तक व वो इस बार उसे जरूर खत्म कर देगी, और वो उसके पास पहुंच जाती है, और उसके ट्रक से टकरा कर उसे नीचे गिरा देती है, और उस पे लगतार हमला करने लगती है, पर वोटेक्स उस कुलारी की मदद से अब भी उस पे भारी पढ़ रहा था, वो उसे एक पर आकर उससे मिले, और वहाँ वो केरा को बताता है कि उसे पहले से ही पता था कि वो सूपर गल है, क्यूंकि सूपर मैन ने पहले से उसे सब कुछ बता दिया था, और उसने ही उसे उसका ध्यान रखने को कहा था, ताकि वो अपनी पावर को खुदी रियलाइज कर शके, अगले सीन में हमें उन सारे एलियन की हेड को दिखाया जाता है, जो कोई और नहीं, बलकि केरा की मौमालूरा की जुड़वा बेहन आश्टरा होती है, और उसे जब पता चलता है कि सूपर गल उसकी नीस है, तो वो समझ जाती है कि वो उनके लिए कितनी खतरनाक हो सकती है अब कैरा डियों के साथ मिलकर ट्रेनिंग करने लगती है, ताकि वो अपने दुसमानों के सामने अपने पावर का साई से इस्तमाल कर सके, पर अभी तक उन लोगों ने उसे ये किलियर नहीं किया था, कि वो पूरी तरह से तयार है, कैरा बार बार अलक से कह रही होती है, कि और वहाँ पे बहुत से लोग फसे हैं, कहरा तुरंत उस जगा पे पहुँचती है, और वहाँ के फायरपाइटर से पूचती है कि प्रॉब्लम क्या है, और तब उसे पता चलता है कि जहाँ पे आग लगी है, उसके जश्ट बगल में एक सिप खड़ा है, जिस पे लाखो गैलन्स वाइल पड़े हैं, और अगर वो बलाश्ट होता है तो ये पूरा एरिया ही खत्म हो सकता है, वो उस बड़े से सिप को धक्का देकर वहाँ से हटाने की कोसिस करने लगती है, और बहुत जल्द वो इसमें कामयाब भी हो जाती है, पर उसके एकसेस पावर की लड़की है, इसलिए वो अपने सारे टीम से उसके बारे में हर एक चीज को पता करने को कहती है, और वो जीमी को ये काम सौपती है, कि वो किसी भी तरह उसकी सूपर गल के साथ एक मीटिंग अरेंज करवाए, अगले सीर में हम एक केमिकल फैक्टरी देखते हैं, जहां के वरकर को वहाँ एक एलियन दिखाई दीता है, और जब वो उसे रोकनी की कोसिस करता है, तो वो उसके हाथों मार आ जाता है, अगले दिन डियो की टीम उस जगह की इंवेस्टिगेशन करती है, उस वरकर की बाड़ी में उन्हें एक अलग तरह का मेटल मिलता है, जिसे आपको किसी भी रूप में ट्रांसफॉर्म कर सकता है, कैरा उनसे कहती है कि हम पिछली बार की तरह मिलकर काम करेंगे और उस एलियन को मार देंगे, पर एलेक्स उसे लेकर एक कमरे में जाती है, जहाँ पे क्रिप्टोनाइट का रेडियेशन होता है, वो उससे कहती है कि उ पुष्सा होकर वो चली जाती है, कैरा जीमी और चारली के साथ मिलकर काम करने लगती है, ताकि वो अपनी इमेज को पब्लिक में सुधार सके, और कुछ समय के बाद ही पब्लिक फिर से सूपर गल को पसंद करने लगती है, जिससे वो बहुत खुष होती है, और अपने दो डीडीटी केमिकल्स रखकर वो उस पे नजर रख रहे होते हैं। उन्हें उम्मीद थी कि उसकी महक से वो एलियन वहाँ जरूर आएगा। तब ही अचानक से वो एलियन उस वैन पे हमला करता है। हैंक और एलियन उस पे फायर करने लगते हैं। पर वो एलियन उन पे हमला कर देता है जिसकी वज़ा से एलेक्स घायल हो जाती है। और वो उसे उसकी गाड़ी से उठाकर एश्ट्रा के पास लेके जाता है। कैरा को जब इसके बारे में पता चलता है तो वो हैंक पे बहुत गुस्सा होती है। हैंक उसे विश्वास दिलाता है कि वो उसे कहीं से भी ढूण कर निकालेगा। पर अब कैरा खुद उसे ढूणने निकल जाती है। और बहुत जल्द उसकी पावर से उसे पता चल जाता है कि एलेक्स कहाँ पे है। वो तुरंत इसके बारे में हैंक को बताती है और वहाँ पे जल्दी से पहुँचने को कहती है। उसके पहुद नाइट मेटल से बने चाकू से हमला कर देता है जिससे एस्ट्रा को बहुत तकलीफ होने लगती है। इसके बाद अच्छे से इलाज किया जाता है और वो कैरा को अपनी जान बचाने के लिए ठैंक्स बोलती है। उसके बाद वो कहरा को एक रूम में लेकर जाती है जहां पर वो recorded वीडियो के थुरू अपने क्रिप्टोनियन एंसेश्टर से बात कर सकती थी अगले सीन में हम एस्टरा को देखते हैं जो उस चाकू की वज़ह से काफी तकलीप में होती है वो कहती है कि उसने इंसानों को बहुत कमजोर समझा पर वो काफी चालाक और होस्यार निकले तो ये थी एपिसोड वन और टू की पूरी कहानी इसके आगे के एपिसोड हम बहुत जल देखेंगे तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज दू लाइक और शेर दा वीडियो और प्लीज सब्सक्राब तो मैं चैनल और प्रेश देट बेल आइकन